Live का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Live का opposite word होता है die. L I V E live का मतलब होता है जीना और die का मतलब होता है मरना। इसके अलावा L I V E live भी होता है। तो Live का मतलब होता है कोई चीज़ का सीधा प्रसारण होता है तो उसका उल्टा आप रिकॉर्डेड भी कह सकते हैं। यानी कि टेक्नोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप बात कर रहे हैं तो Live ka ulta रिकॉर्डेड हो सकता है। Live मतलब सीधा प्रसारण किसी चीज़ का और रिकॉर्डेड मतलब कि किसी चीज़ को रिकॉर्ड करके बाद में दिखाया गया है। तो दो इसके opposite आप समझ सकते हैं, एक तो Live का मतलब die और एक Live की अगर आप बात कर रहे हैं, स्पेलिंग सेम होती है दोनों की, तो उसका मतलब हो सकता है रिकॉर्डेड। तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं he can't live without me, यानी कि वो मेरे बिना नहीं रह सकता है। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं he will die without me, यानी कि वो मेरे बिना मर जाएगा। या आप कह सकते हैं I can't live without her, यानी कि मैं उसके बिना नहीं रह सकता या नहीं जी सकता। तो इसका उल्टा आप कहेंगे I will die without her, यानी कि मैं उसके बिना मर जाऊंगा। तो Live ka ulta die होता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।